सभी को मेरा सादर प्रणाम। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की बेहद खास पेशकश में। आप देख रहे हैं हमारे साथ Om Proptech प्राइवेट लिमिटेड का यूट्यूब चैनल। मैं सोनिया चौधरी। आज बात कर रहे हैं साथियों हम ऐतिहासिक दिन की। ये ऐतिहासिक दिन ना केवल गौतम बुद्ध नगर के लिए, पूरे उत्तर प्रदेश के लिए बहुत गर्व के पल हैं। 22 जून को फ़िल्म सिटी का शिलान्यास होना था, लेकिन जो बोर्ड बैठक थी वो थोड़ा सा लेट हुई और बोर्ड बैठक होते ही अब थोड़ी ही देर में यमुना प्राधिकरण में बोनी कपूर जी पहुँचने वाले हैं और फ़िल्म सिटी के जो पेपर्स हैं उन पर साइन करने वाले हैं। It means कि जो पहला निर्माण कार्य शुरू करेंगे वो बोनी कपूर, ये लगातार हम सुनते आ रहे हैं। और ये बहुत ही बड़ी खबर है उन लोगों के लिए जिनके लगातार क्वेश्चन थे कि मैम फ़िल्म सिटी आखिर कब होगी। 22 जून के बाद लोगों के कमेंट भी आने लगे, फ़ोन भी आने लगे कि मैम 22 जून का एक तारीख तय थी लेकिन कुछ नहीं हो पाया। कभी-कभी होता है बहुत सारी चीज़ों की प्लानिंग होती है, प्रोसेस होता है, तो दो चार दिन इधर-उधर हो जाता है, लेकिन चीज़ें सब होंगी। तो बहुत ही बड़ी खबर ये सामने आ रही है फ़िल्म सिटी को लेकर और बेहद अच्छे पल ये उत्तर प्रदेश के लिए। वहीं साथियों जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का जो टाइम था वो सितंबर था 2024 में, लेकिन कहीं ना कहीं अभी काम थोड़ा अधूरा है टर्मिनल बिल्डिंग का। इस पर डॉक्टर अरुणवीर सिंह जी ने नाराजगी भी जताई है, क्योंकि जो तय समय सीमा थी उसी में था कि एयरपोर्ट की उड़ान जो है वो शुरू होंगी और ना ये जिक्र हुआ कि किन चीज़ों की वजह से यह चीज़ें डिले हुई हैं। सुनाई आ रहा था कि अप्रैल 2025 में उड़ानें शुरू होंगी, लेकिन अरुणवीर सिंह जी ने जो समय दिया है ज्यूरिख इंटरनेशनल एयरपोर्ट को तैयार होने के लिए, वो दिसंबर तक का उन्हें समय बढ़ा दिया गया है। अब देखते हैं कि 2024 के अंत तक यहाँ से उड़ानें शुरू हो सकती हैं या नहीं। 80 टू 85 परसेंट अभी काम कंप्लीट हुआ है। अभी जो जताई जा रही है चिंता वो ये कि 15 से 20 प्रतिशत जो काम है अभी वो बाकी है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। और देखो जल्दबाजी भी नहीं कर सकते, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, विमानों की उड़ान है, भले ही एक दो चार महीने लेट हो, लेकिन जो तैयारियां हैं, जो उड़ानें हैं, वो जब सारी चीजें तैयार होंगी तभी विमान यहाँ से जो उड़ान है वो भरेंगे। वहीं लोग बोल रहे हैं कि मैम अप्लाई कहाँ करें हम रेजिडेंशियल स्कीम पे, तो साथियों अभी स्कीम आई नहीं है। जब स्कीम की डेट डिक्लेयर होगी तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, तभी जो लिंक है उस पर जाकर आपको अप्लाई करना होगा। वो सारी चीजें हम आपको बता देंगे। सबसे पहले डाल लेते हैं एक बार स्क्रीन पर नजर। सबसे बड़ी खबर ये सामने आ रही है। 27 जून पूरे उत्तर प्रदेश के लिए ऐतिहासिक दिन है। जी बिल्कुल है। जैसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट का शिलान्यास जिस दिन हुआ वो ऐतिहासिक दिन बन गया गौतम बुद्ध नगर के लिए, उत्तर प्रदेश के लिए। और वहीं आज 27 जून 2024 भी ऐतिहासिक दिन होगा पूरे उत्तर प्रदेश के लिए।
आज का ऐतिहासिक दिन, थोड़ी देर में यमुना प्राधिकरण पहुंचेंगे बोनी कपूर, फ़िल्म सिटी की फ़ाइल पर करेंगे साइन। जो भी फ़ाइल है, जो भी उनके एग्रीमेंट हुए हैं, जो भी नॉर्म्स हैं, जो भी रूल्स हैं, उसके हिसाब से वो करके सारी चीजों पर साइन करके और जल्द से यहाँ निर्माण कार्य शुरू होने जा रहा है। आज का दिन केवल गौतम बुद्ध नगर के लिए ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश के लिए ऐतिहासिक होने जा रहा है। थोड़ी ही देर में महान फिल्म निर्माता बोनी कपूर यमुना प्राधिकरण पहुंचेंगे, जहाँ पर वह फ़िल्म सिटी परियोजना को लेकर समझौता पत्र पर फाइल कर साइन करेंगे। यह दिन काफी बड़ा होने वाला है। वह दिन दूर नहीं जब उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में देश की अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म सिटी विकसित होकर तैयार होगी। तो बेहद अहम खबर हम इसे मानेंगे, बहुत बड़ी खबर हम इसे मानेंगे। लगातार जो अड़चने आई हैं सेक्टर 21 के यमुना प्राधिकरण फ़िल्म सिटी में, वो आज दिन आ ही गया है जो हकीकत में तब्दील होता हुआ हमें नजर आ रहा है। यह फ़िल्म सिटी परियोजना न केवल उत्तर प्रदेश के लिए बल्कि पूरे भारतीय फिल्म उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण मील का जो पत्थर है वो साबित होगा। जी बिल्कुल होगा। उत्तर प्रदेश से जो लोग नहीं अपना टैलेंट दिखा पा रहे थे, जो यहाँ से नहीं लोग मुंबई जा पा रहे थे, उनके लिए ये मील का पत्थर साबित जरूर होगा। इससे क्षेत्र में रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे और फिल्म निर्माण के गुणवत्ता में भी सुधार आएगा। आज गुरुवार 27 जून को होने वाले इस कार्यक्रम में परियोजना के लिए विस्तृत विवरण, निवेश की मात्रा, समय सीमा और अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं की घोषणा की जाएगी। फिल्म उद्योग और स्थानीय निवासी इस परियोजना के शुरू होने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जो निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश को देश का नया फिल्म हब बनाने में मदद करेंगे। बेसब्री से तो देखो सबको इंतजार है, हर कोई चाहता है कि जल्दी से जल्दी जो प्रोजेक्ट हैं वो बनकर तैयार हो जाएं। जिन्होंने अपना पैसा इन्वेस्टमेंट किया है, जिनको लगता है हमें यहाँ इन फ्यूचर रहने का हमारा प्लान है, जिस भी इंटेंशन से, जिस भी मोटो से लोगों ने यहाँ पर अपने पैसे लगाए हुए हैं, उनका भी कहीं ना कहीं ये एम, एक इच्छा रहती है कि जल्दी से जल्दी जो चीज़ें हैं वो हमें धरातल पर देखने को मिले। तो सेक्टर 21 यमुना प्राधिकरण की फ़िल्म सिटी में भी निर्माण कार्य अब शुरू होता हुआ नजर आएगा। ये लंबे समय का इंतजार लोगों का भी खत्म हुआ है। जो बेसब्री से लोग इंतजार कर रहे थे उनको भी कहीं ना कहीं ये राहत भरी खबर मिलेगी, क्योंकि अभी कहीं ना कहीं लोग निराश हो जाते हैं जब जो तय समय सीमा होती है उससे थोड़ा सा डिले हो जाएं चीज़ें तो लोगों के मन में दस तरीके के सवाल उत्पन्न हो जाते हैं कि क्या चीज़ें होंगी या नहीं होंगी। लेकिन हम बोलते हैं हर वीडियो में, ये यमुना प्राधिकरण है। अगर कोई परियोजना, कोई प्रोजेक्ट का जिक्र हुआ है या उसकी बात आई है तो 101% वो परियोजना शुरू भी होगी, धरातल पर देखने को भी मिलेगी और लोगों को यहाँ पर बेहतर ऑप्शन रोजगार के मिलेंगे ही मिलेंगे।
तो आज मैंने सारी आपको अपडेट दी है कि कैसे कैसे फ़िल्म सिटी का निर्माण, एयरपोर्ट का थोड़ा डिले होता हुआ नजर आ रहा है, जो उड़ान है विमानों की, वहीं अभी Residential Scheme का भी कोई डेट, कोई समय तय नहीं हुआ है। लेकिन आप बेचिंत रहें, जो भी स्कीम आएगी, जो भी चीज़ें होंगी, जो भी अपडेट होगी, वो Om Proptech के चैनल से आपको लगातार दी जाएंगी। बाकी कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी है तो हमेशा स्क्रीन पर हम नंबर मेंशन रखते हैं, आप हमसे कॉल के माध्यम से जुड़ सकते हैं और अपने सारे सवालों के जवाब ले सकते हैं। फिर मिलूंगी ऐसी ही कुछ बड़ी खबर के साथ। अब लेती हूँ आपसे विदा और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।